नमस्कार पित्रों आपका स्वागत है आपकी चैनल एड़ वालियो टू लाइवज में आज हम बात कर रहे हैं कि बाई बिजनस क्यों करना चाहिए बिजनस क्यों करना चाहिए इसकी बहुत सारी वज़ें बहुत सारे रीजन्स हैं एक यह आपको अपने comfort zone से बाहर निकालता है और जब मैं business की बात करता हूँ तो मैं specifically sales के बारे में बात कर रहा हूँ कि आपने sales क्यों करना चाहिए आपने अपनी entrepreneurial journey की शुरुवात sales से क्यों करनी चाहिए sales आपको पहले तो अपने comfort zone से बाहर निकालता है ठीक है comfort zone जो आप किसी से बात नहीं करोगे जो आप office से घर गए घर से office गए खतम बचे कुछे जो time है आपकी journey का जो train में गुजारा जो गाड़ी में गुजारा आपने चलते चलते या bike पे तो you're not thinking about how to grow yourself आप जितनी आपकी अगर आप salaride हो या अगर आप एकदम छोटा सा कोई professional services या professional कुछ काम करते हो which is more like a job to yourself तो आप उसी के दाइरे में उतना सोचते हो not beyond that generally most of people do that अब if you keep doing that that means you are not improving आप तो improve नहीं हो रहे हो but world is moving daily and daily faster than what you me or anybody can think of ठीक है so जब आप अपने comfort zone से थोड़ा सा बाहर निकलने की कोशिश करोगे then it will pain, बहुत दर्द होगा but उसी दर्द में एक शक्ती है, उसी पेन में एक power है जो आपको अंदर से धीरे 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 स्ट्रॉंग कर रही है अब जब यह स्ट्रॉंग कर रही है और जब आप उस transition में हो comfort zone से भार निकलने के, तो आपके उपर एक positive impact आना शुरू होगा आप दूसरे लोगों से मिलोगे, आप उनसे बात करोगे, आप उनकी बात सुनोगे और उतने conversations में आप लोगों को read करना शुरू करोगे लोग क्या सोचते हैं, लोग क्या बोलते हैं, लोग क्या करते हैं और आप क्या बोलते हो, आप क्या सोचते हो, आप क्या करते हो आपका सोचना, बोलना और करना एक line में होना चाहिए, तो आप grow करोगे है लोगं कुछ मुंपे बोलेंगे कुछ मों पीछ पीछ के से कुछ और करेंगे तीसल upme यूंप अपने काम पर अपने आंस फोकस करोगे तो यह है ticket ली आपने सेल्स से जर्री जब शुरू की तो you start improving फिर उसके आगे आपके ही सोच वाले जैसे और लोग हैं उनके साथ में आप अपना network बनाओगे तो उनकी सोच भी आपको मिलेगी जो की growth वाली सोच होगी तो इस तरीके से आप अपना growth धीरे धीरे आगे बढ़ाओगे आपके सा काम कर रहे हो तो जिस दिन आप जॉब पे नहीं गए जिस दिन आप अपनी दुकान आपने नहीं खोली जिस दिन आपने अपना छोटा काम नहीं किया उस दिन आपकी income नहीं आएगी पर बिजनिस में जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे टीम बनती जाएगी लोग आपके साथ जुड़ते जाएगे वो काम करेंगे आपके लिए तो आप अपना time properly manage करोगे So coming back के भई sales या business क्यों करना चाहिए multiple reasons है एक आपको independent बनाता है आपकी सोच सकती को बढ़ाता है financial आपकी power बढ़ाता है financially आपको free करता है आपको time free करता है basically आपका mindset एक free flowing mindset हो जाता है आपका जो circle है आपका जो network है वो उस तरीके का लोग होगा कभी आपने बड़े से businessmen को ऐसे ही अपना road पे या किसी टपरी पे या किसी bus stop पे या इस तरीके से देखा है नहीं वो हमेशा अपने जैसे ही लोगों के साथ network करते हैं उनकी जो league होती है उनका जो class होता है उनका जो group होता है उनका जो circle होता है वो वैसा होता है कि उन सब की सोच वैसी होती है तो ये एक फरक है ये एक और उन्होंने भी कोई एक रात में या ओर नाइट पे इस तरीक इसे success आचीव नहीं की उन्होंने भी इसी तरीक इसे सून्य से शुरू किया था है start from zero बट एक चीज लेके चले थे वो अपना mindset कि भाई कुछ भी हो जाए मैं business ही करूँगा मैं व्यापार ही करूँगा मैं factory ही डालूँगा मैं industry ही चलाूँगा मैं 2-4 फैक्टरियां डालूँगा मैं 2-4-6 दुकाने खोलूँगा फिर धिरे धिरे वो 2-4 को मैं 10-12-20-15-25 पर पहुचाऊंगा यह mindset लेके चलते हैं तभी तो वो achieve कर पाते हैं वो देखते हैं उनको दिखता है and that is where they believe they believe in themselves they believe in their thinking they believe in their dreams they visualize उनको दिखता है कि भी यह मेरी factory होगी यह मेरे shops होंगे यह मेरे warehouses होंगे मैं इतना इतना माल बेचूंगा इन इन लोगों से ऐसे ऐसे लोगों से इस class के लोगों से मैं मिलना जुलना होगा इस तरीके से यह मेरा बड़ा मकान होगा या मेरा flat होगा या apartment होगी गाडियां होंगी मेरे पास एक दो international trips tour करूँगा मैं family के साथ vacations जाऊँगा यह सब उनको दिखता है and एक बार दिखता है तो वो जो काम करते हैं that's just a small journey to achieve those dreams to achieve those visualizations and make them true इसी लिए business ज़रूरी है इसी लिए business का जो foundation है sales वो ज़रूरी है आपके personality development का foundation है sales आपके personality development का foundation है book reading knowledge gaining meeting up like minded and high performers around तो यह सब काम करना है और यह जब करोगे यह journey है यह एक रात में नहीं होगा यह journey है daily day in day out आपको उस तरीके से जीना है उस तरीके से आपको अपनी सोच को अपनी life को आगे बढ़ाना है तभी जाके you'll have a transformation अगर आप जॉब कर रहे हो या अगर आप अगर आप अगे आप एक छोटा सा बिजनस या रॉनिग बाई योसल्फ या टाक्सी चला रहे हो या उबर चला रहे हो या इस तरीके कुछ काम कर रहे हो जो आपको खुदी करना है और जिस दिन आपने नहीं किया उस दिन आपकी इंकम नहीं है इस आप टेकनोलोजी बेस्ट थिंग्स विचार गेनिग पावर ओवर ओल मैन्यूल जॉब्स और मैन्यूल वर्क बिंग दन गूगल इस कमिंग आउट विद ड्राइवर लिस कार अभी आप क्या करोगे अगर आप उबर चला रहे हो या ओला चला रहे हो या टैक्सी चला रहे हो तो एक ही स्ट्रीम आफ इंकम पे निर्भर ना रहें अलग-अलग एडिशनल स्ट्रीम्स को आड़ करें और इसी तरीके से आप सोच को आगे बढ़ाए इसी तरीके के motivational या inspirational वीडियोस देखें हो सकता है हर एक presenter की capability अलग हो हर एक presenter की knowledge base का अलग हो level जो वीडियोस बनाते हैं जो बात करते हैं पट उदेश एक ही है कि आप जहां हो वहां से आप उठो get out of your comfort zone and start venturing into a little bit risk zone तभी आप अपने आपको test कर पाओगे कि आप capable हो भी या नहीं और अगर आप capable नहीं हो तो मेरे भाई बहुत दुखत घटना है इस घड़ी उस capability को जगाओ और बढ़ाओ कल को ये ना हो भगवान ना करें जॉब चली गई एक ही source of income था फिर क्या करोगे और day in day out age बढ़ती है परिवार के साथ जिम्यदारियां बढ़ती है क्या करोगे बुरा लगेगा शायद कड़ा लगेगा जो मैं बात कह रहा हूं बट ये हकीकत है अगर आपको नहीं दिख रही इसका मतलब ये नहीं के हकीकत नहीं है छोटा example देता हूं Chinese language आती है आपको शायद नहीं तो does it mean के Chinese language है नहीं Chinese language है आपको नहीं आती तो ये exact practical life का example है चीजे चेंज हो रही है आपके जाने या knowledge circle या boundary के बहर circle विस्तार बढ़ाएं उस change का part बने और सबसे पहले अपने आपको अपने परिवार को safe करें थोड़ा सा नहीं तो एक दिन फिर देर हो जाई बहुत so humble request है अभी से सोचना शुरू करें काम करना शुरू करें और अगर कोई सवाल हो या कुछ कहना चाहते हो नीचे comment में जरूर से लिखें वीडियो को like करें जो पसंद आया नहीं पसंद आया कुछ भी आप जो comment करना चाहते हो लिखो या अगर कोई दूसरी जानकारी चाहते हो या कोई वीडियो ऐसा बनवाना चाहते हो आपके subject के उपर या आपके प्रशनों के उपर I'll be more than happy to work on those subjects those questions and come back with the whatever best I can do through a video ठीक है तो धन्यवाद चैनल को subscribe करें share करें और दूसरे वीडियो में मिलते हैं फिर ठीक है बाते करते हैं इसी के उपर आगे धन्यवाद चलो टेक केर बाई झाल करें झाल करें करें तो झाल झाल